Welcome to my YouTube channel mein Sunita Goyal cook with love में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपकी thecha बनाना बताऊंगी। ये चटनी महाराष्ट्र की फेमस चटनी है। मैंने इसको कुलचे के साथ खाया है। आप दाल चावल किसी भी सब्जी के साथ, पूड़ी पराठा जिसके साथ खाने का मन हो। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये मैंने आठ से दस हरी मिर्च ली है, मूंगफली दाना लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा लहसुन ऐड करेंगे। ये दस पंद्रह पीसेस हैं लहसुन के, इसको मैंने छील लिया था। एक चम्मच मैंने तिल लिया है, सफ़ेद वाला तिल है, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। करी पत्ते ऐड कर देते हैं। इन सभी को हम दो चम्मच ऑयल में भून लेते हैं अच्छे से। ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगी मिर्ची हमारी। अभी ये ठंडा होना छोड़ देते हैं इनको। ठंडा हो चुका है, अब हम मिक्सी के जार में ऐड कर लेंगे। नमक थोड़ा इसमें ज़्यादा ही रखें, तभी इस चटनी का टेस्ट आता है। हरा धनिया ऐड करेंगे और इसको मोटा मोटा पीस लेंगे। इमली ऐड कर देते हैं। अब ये बिल्कुल ऑप्शनल है। ये देखिए हमारी चटनी बनके तैयार हो गई है। बहुत ज़्यादा बारीक हमें नहीं पीसना है। बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और आपकी मर्ज़ी है, पूड़ी पराठा दाल चावल जिससे आपकी खाने की इच्छा हो उससे खाइए, पर खाने का स्वाद दस गुना बढ़ा देगी ये चटनी। ट्राई ज़रूर करिए मेरे तरीके से। रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।